जबलपूर में कई व्यक्तियों के साथ धोका धड़ी की घटना को अंजाम देने वाले आरोपी अमित खंपरिया पर एक और शिकायत जबलपूर S.P. के समक्षाई है कोमलपांडे नाम की व्यक्ति ने जबलपूर S.P. आफिस पहुंच कर अपने शिकायत दी है कोमलपांडे का कहना है कि अमित खंपरिया के द्वरा धोका धड़ी करते हुए उसे जेल भिजवाया गया था कोमलपांडे ने बताया कि अमित खंपरिया ने उसे नैनपूर कोड में ले जाकर फर्जी तरीके से दो बार साइन करवाये थे दूसरी बार साइन करते ही पुलिस ने उसे ग्रफ़तार कर लिया था आरोप है कि अनिरुद कुमार चतुरवेदी के नाम से अमित खंपरिया के द्वारा जान से मारने और परिवार को खत्म करने की धमकी दे कर साइन कराए गए थे जबकि अनिरुत कुमार चत्रवेदी आमित खंपरिया के पिता है इसी मामले में दो अन्य व्यक्तियों के द्वारा दूसरे नाम से नैनपूर कोट में साइन किये गए थे पुरे मामले की शिकायत जवलपूर S.P. से धार्द बगोडा से की गई है जिसके बाद जवलपूर S.P. ने कहा है कि पुरे मामले की जाँच बरगी C.S.P. प्रियंगा शुकला को सौपी गई है जो कि पुरे मामले की जाँच करेगी और उचितकारवाही मामले में की जाएगी इसमें अमित खंपरिया जिनका पुराना भी रिकॉर्ट है उनके विरुदिक शिकायत आई है कि उन्होंने दवा बना करके आविदक को अनिरुद प्रसाद चत्रुवेदी के नाम पर प्रस्तुत करके उनको जेल भीजवा दिया ऐसा इस आशाय का एक आविदन जस्ट का शुक्ला गोदी है वो जांच विदिवद होगे और जांच उपरांत प्रावई होगे मेर रपोर्ट खबर पत्रदेश